जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, कभी-कभी हमारे मन में इस तरह का सवाल उठ जाता है या आ जाता है कि हम जो है रात को सोते हैं तो सोते समय हमें कौन से ऐसे देवी देवता का ध्यान करना चाहिए या नाम जप करना चाहिए जिससे जो है हमारे बुरे सपने या किसी भी तरह की कोई भी नकारात्मक ऊर्जा हमारे इर्द गिर्द ना आ पाए। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो Like करें, Share करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी माई जगत जननी माँ भवानी अम्ब के कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। कई व्यक्तियों का इस प्रकार से क्वेश्चन आया था कि गुरुजी रात को सोते हैं, कई बार भय लगता है, दबाव आता है, बॉडी पर वजन पड़ता है, शरीर में कंधे भारी होते हैं, शरीर गंदे गंदे बैड स्वप्न आते हैं, संभोग की क्रियाओं के दृश्य दिखाई देते हैं और ऐसे ऐसे कार्य होते हैं कि उनको मुख से बयान नहीं किया जा सकता।
सपने आते हैं,
तो गुरुजी हमें ऐसा क्या करना चाहिए जो रात्रि को हमें इस प्रकार के तो स्वप्न ना आए और किस देवी देवता का आह्वान कर कर हमें सोना चाहिए? तो मैं आज आपको इस बार पूरी डिटेल दूंगा। अगर आपके साथ भी इस प्रकार का कार्य हो रहा है, आपके शरीर पर दबाव पड़ रहा है, गलत कार्य हो रहा है, दृश्य सीन दिखते हैं, गलत संभोग की क्रियाएं दिखती हैं और नींद नहीं आती है, कंधे भारी रहते हैं, टांगों में पीड़ा रहती है, बेचैनी रहती है, तो आप इस बात को सोचना कि अगर ये कार्य रोज आपके साथ हो रहा है तो ये कहीं ना कहीं कि कोई ऐसी शरीर पर क्रिया हो रही है, जो ऐसी शरीर पर कोई ऐसी ऊर्जा आ रही है, नकारात्मक ऊर्जा आ रही है जो आपके शरीर के ऊपर दबाव डाल रही है, आपके साथ गलत कार्य कर रही है या आपको पीड़ा दे रही है, आपको परेशान कर रही है, आपको शरीर में भय का माहौल बना रही है ताकि आप परेशान हो जाओ, आप डर जाओ।
नींद नहीं आती,
अब कईयों को ऐसा भी महसूस होता है जैसे कि दीवार पर कोई आकृति चमक रही है या कोई चल रहा है दीवार पर। कईयों को ऐसा होता है कि जैसे लाइट खोल लाइट खोल कर सोना पड़ता है, अंधेरे में वो सो नहीं सकते।
आवाजें सुना रही है।
मन के अंदर कईयों की ऐसे भय रहता है, कईयों को पायल की आवाजें सुनाई देती हैं। ऐसी चीजें के हमारे पास आते हैं तो मैं आपको बता रहा हूं कि इस प्रकार से अगर आपके साथ हो रहा है, आपको एक ही कार्य करना है, ज्यादा बड़ा कार्य करना ही नहीं, एक कार्य करना है आपने। वो कार्य क्या है मैं आपको बताता हूं। उस कार्य में आपने एक कांच का गिलास लेना है, एक कांच का गिलास और उस गिलास को पानी से भर लीजिए। अपने ऊपर से सात बार तीन लौंग रात्रि को सोते वक्त श्री हनुमान जी महाराज का ध्यान कर कर, बजरंग बाण का ध्यान कर कर, आपने बजरंग बाण में एक मंत्र है, ओम चम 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 चपल चलता, ओम हनु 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 हनुमंता, ओम हाक हाक देत कपि चंचल, ओम सम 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 प्राणे खलदल, इन्हें मारो तो शपथ राम की, राकुनाथ मर जादा नाम की। तो इस प्रकार का आपने उसमें अब आप कहीं कहेंगे कि मान लो आप लिख के हनुमान चालीसा खोलोगे, उसमें दूसरा चैप्टर आएगा हनुमान नाष्टक, फिर बजरंग बाण आएगा, बजरंग बाण के अंदर इस मंत्र का गुणगान है।
दोहा।
तो ये पढ़कर जो तीन लोग हैं, सिर से लेकर पैर तक अपने ऊपर से सात बार वार कर क्लॉकवाइज, उसके अब मैं घड़ी में उल्टा दिखाई देता है इसके अंदर मोबाइल में, तो उसमें क्या होता है कि आपने उस ग्लास में रख देना है, सिराने रखकर नहीं सोना, पाए तो रखकर सोना है गिलास को जब रात्रि को आप सोते हो।
क्लॉकवाइज एंटी क्लॉक
और जब सोते हो और ये मंत्र का गुणगान कम से कम 21 बार करना है। 21 बार इस मंत्र का गुणगान कर कर आप अपनी निंद्रा को आप लीजिए, आनंद कीजिए प्रभु का नाम लेकर और हनुमान जी के श्री चरणों का ध्यान कर कर, चाहे कोई लेडीज राजसवल्य हो या किसी भी प्रकार के सिस्टम में हो, तो ऐसा कुछ नहीं है, किसी चीज का कोई परहेज नहीं है। आप इस कार्य को कर कर आराम से तसल्ली से सो सकते हो। और उसके बाद जब आपका वो सुबह सुबह जब आप प्रातःकाल उठोगे, उस जल को बगैर शौचालय जाए हुए आपने अपने ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज, अभी तो क्लॉकवाइज रखना था, फिर एंटी क्लॉकवाइज उस उतारे को आपने अपने ऊपर से वार कर उस उतारे को आपने फ्लैश में फ्लैश कर देना है। मान लो लैटरिन पेशाब के जगह पर आपने डाल देना है। ये उतारा आपने लगातार 21 दिन तक कीजिए, आपको रात्रि को सोते वक्त इतना रिलैक्स होएगा, जो भी अभद्र शक्ति आपके शरीर को पकड़ती होगी, कोई गंदी बदबू आती हो, जिस भी प्रकार की शक्तियां आपके शरीर पर आती हो, वो सब उसी के अंदर ही डालनी है, उसी के अंदर ही डालकर आपने फ्लैश कर देनी है।
और जो लौंग का बताया वो कहाँ डाला डाल
और इस चीज में ये कोई आप इसमें ये मत सोचना कि हनुमान जी का ये उतारा है आपके शरीर की बला, बला का, समझ गए, ये उतारा है। जब इस मंत्र का आपके शरीर पर वो चीज प्रभावशाली नहीं होगी, आपके शरीर को पकड़ नहीं पाएगी, आपके शरीर के ऊपर वजन नहीं डाल पाएगी, आपके कंधे भारी नहीं होंगे, और आपको बाबा पर पूर्ण रूप से विश्वास करके इस कार्य को करना होगा।
कोई भी नकारात्मक ऊर्जा छू नहीं।
इसमें ना तो कोई आपने जोत जलानी है, आपने क्या करना है, सिर्फ इस कार्य को करने के बाद जब सुबह उठते हो आप शौचालय में ये कार्य करना है, वो जब ये कार्य करना है धरती को स्पर्श करना है और सीताराम का नाम लेना है और दोनों आंखों पर धरती से स्पर्श कर कर लगानी है और बस जाकर अपने ऊपर से वारने के बाद आपने और कोई मुख से शब्द नहीं निकालना, गुप्त रूप से इस कार्य को करना है और देखना कुछ ही क्षण में आपको बहुत ज्यादा आराम हो जाएगा, आपकी बॉडी हल्की रहने लग जाएगी। और और लगातार पूजा तो करनी ही पड़ेगी, ये नहीं है कि इस उपाय से, लेकिन हनुमान जी के प्रति आस्था और विश्वास पूर्ण रूप से रखना पड़ेगा। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता।